हेलो दोस्तो नमस्कार दोस्तो अगर आप लोग कल्यान सिंग सुपर स्पैसलिटी कैंसर संस्थान लखनव नर्सिंग ओफिसर जूनियर इंजिनियर पैरामेडिकल 315 पदो पर विक्यंसी निकाले गई है जिसका एकजाम 15 मई से सुरू होगा इसके लिए दोस्तो अगर आप विडियो आ चुकी है यहां पर आप लोग देख सकते हो ओल पोजीशन के लिए यह विडियो है बहुत ही जल आपका एकजाम होगा तो एकजाम की त्यारी के लिए आप लोग इस विडियो को देख सकते हो नर्सिंग इंडिया यूटूब चैनल पर जाके डेली आपकी कलास जो है नर्सिंग इंडिया यूटूब चैनल पर कराई जाएगी और बहुत ही जबर्दस विडियो रहेगी 100% जो है आपके एकजाम में कोस्चन पूछे जाएंगे तो नर्सिंग इंडिया यूटूब चैनल यूटूब पर जाके सर्च कर सकते हो यहां पे आप लोग दिया गया है चलिए दोस्तो विडियो शुरू करते हैं तो हेलो दोस्तो नमस्कार आपके यूटूब चैनल जो आप इंडिया में सौगत करता हूँ कल्यान सिंग सुपर स्पैसिलिटी कैंसर सांस्थान लकनव नर्स भरती 2024 दोस्तो के एस ससी आई लकनव की तरफ से नर्स निकाला गया है एक नोटिफिकेसन निकाला गया है जिसका एक्जाम 15 मैँ से लेकर 18 मैँ तक चलेगा और एक और विक्येंसी निकाला गया है नॉनटीचिंग पोजिशन जिसका एक्जाम 30 मैं 2024 को होने वाला है तो अभी दोस्तो अपडेट मिल चुकी है आप लोगों का जो एक्जाम जो है 315 पदो पर जो विकेंसी निकाली गए है जिसका एक्जाम 15 माई से शुरू होगा इसके लिए official जो है shift wise यहाँ पर data आ चुका है shift wise यहाँ पर exam date आ चुका है nursing officer का दोस्तो 5 shift में exam होगा shift के भी जानकाई दी गई है आज हो 6 मैं, अभी अभी नई नोटीस निकल क्या रही है, इस नोटीस में जो है, सिफ्ट के बारे में जानकारी दी गई है, और एक्जाम टाइमिंग की जानकारी दी गई है, साथी एड्मिट कर कर दो क कब आएगा, इसकी भी जानकारी इस वीडियो में मैं आपको देने वा तो चलिए सबसे पहले आपको लेके चलते हैं KSSCI लखनो की ओफीसल वेबसाइट पर दोस्तों आपको जाना है यूटूब पर सौरी माफी चाहता हूं जाना है आपको गूगल पर सर्च करना है KSSCI जैसे आप लोग सर्च करोगे यहां आप देखे कल्यार सिंग सुपर स्पै कैंसर इस्टिटूट सेजी सीटी लखनाव निचे आईए तो यहां पर देखोगे तो नोटिस बोर्ड का ओप्सन है और यहां पर देखे नोटिस रिगार्डिंग इस पर आप लोग क्लिक करोगे दो सेकेंड के अंदर नोटिस मिल जाएगी नोटिस डेट यहां पर मेंसन है 6 माई दो हजार चौविस रिगार्डिंग इडिविटी नंबर के एस एससी आई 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 यहां पर सारी जानकारी दी गई है date of examination के बारे में जानकारी है और shift के बारे में जानकारी है आप लोग देखोगे तो 15 माई को जो है दो shift में एकजाम होगा 16 माई को जो है दो shift में एकजाम होगा 17 माई को जो है दो shift में एकजाम होगा फोर डे जो है 315 पदो पर विकेंसी है और इसका एक्जाम चार दिन आप लोगों का चलेगा 15 माई 16 माई 17 माई और 18 माई जिसमें से अगर हम बात करते हैं तो पार डे दो सिफ्ट में आप लोगों का एक्जाम जो है होने वाला है सबसे पहले देखिए सिफ्ट वन की टाइमि 3 पिम 2 पिम और यही है आप लोग देखना 16 माई को सिफ्ट वन का सुबह 10 बज़े से 12 बज़े दक पेपर चलेगा सिफ्ट वन का सुबह 10 बज़े से 12 बज़े तक पेपर चलेगा और सिफ्ट 2 में जो है सामको 3 बज़े से दोपार 3 बज़े से लेकर सामको 5 बज़े तक पेपर चलेगा अभी आप लोग देखो नर्सिंग ओफिसर का जो है 15 माई को सिफ्ट 1 में पेपर होगा साथी 15 माई को जो है सिप्ट टू में भी नर्सिंग ओफीसर का पेपर होगा 16 माई को जो है सिप्ट बन में नर्सिंग ओफीसर का पेपर होगा और साथी सिप्ट टू में भी दोस्तों नर्सिंग ओफीसर का पेपर होगा सत्रे माई को जो है सिप्ट वन में जो है नर्सिंग ओफिसर का पेपर होगा तो पांच सिप्ट में जो है नर्सिंग ओफिसर का दोस्तो पेपर यहाँ पे होने वाला है पांच सिप्ट पंदरे माई को दो सिप्ट में पेपर होगा 16 माई को 2 सिप्ट में पेपर होगा और 17 माई को सुभए सिप्ट 1 में पेपर होगा तो यही है 17 माई को सिप्ट 1 तक पेपर आप लोगों का चलने वाला है इसके बाद सिप्ट 2 में जो है OT technician का पेपर चलेगा इसके बाद 18 माई को सिप्ट 1 में जो है OT Association का paper चलेगा इसके बाद 18 माई को जो है 52 में जो है Anathasia Technician का paper चलेगा इसके बाद 15 माई को जो है 51 में जो है Pathology Technician का paper चलेगा 15 माई 51 में जो है Emergency Medical Technician का paper चलेगा 15 माई 51 में जो है Ideo Visual Technician का paper चलेगा और 51 में जो है Eco Technician का paper चलेगा तो यह आप लोग जो देखो कि 15 माई स्रिप्ट 1 में जो है pathology technician, emergency medical technician, idea of visual technician, eco technician यह जो है एक ही स्रिप्ट में paper यहाँ पर चलेगा इसके बाद 17 माई को जो है स्रिप्ट 2 में जो है OT technician का paper चलेगा technician dialysis का paper चलेगा 17 माई को स्रिप्ट 2 में जो है nuclear medicine technologist का paper चलेगा medical gas pipeline technician का paper चलेगा radiotherapy technician का paper चलेगा इसके बाद 18 माई को स्रिप्ट 1 में OT assistant का paper चलेगा microbiology technician का paper चलेगा junior engineer electrical का paper चलेगा clinical psychologist का paper चलेगा PFT technician का paper चलेगा radiology technician का paper चलेगा इसके बाद 18 माई को स्रिप्ट 2 में anesthesia technician का paper चलेगा 18 मई को सिप्ट 2 में ECG technician का पेपर चलेगा पेपर यहाँ पे चले वाला है clear तो सिप्ट वाइज मैने आपको सारी जानकारी दे दी है आज है 6 मई 6 मई आभी भी ये notice जारी की गई है बाकि दोस्तों देखोगे तो admit card जो है KSSCI के website पर 9 माई 2024 को admit card का जो link है activate कर दिया जाएगा तो 15 माई 2 सिप्ट में paper चलेगा 16 माई 2 सिप्ट में paper चलेगा 17 माई 2 सिप्ट में paper चलेगा 18 माई 2 सिप्ट में paper चलेगा और 9 माई 2024 को जो है आप लोगों का एडमिट कार जारी कर दिया जाएगा तो 9 माई को जैसे ही आप लोगों का एडमिट कार जारी किया जाएगा मैं आपको हमारी YouTube चैनल जो अब इंडिया पर अप्डेट कर दूँगा बाकि दोस्तो हमारे second channel second channel Nursing India नर्सिंग इंडिया यूटूब चैनल को सब्सक्राइब कर लो नर्सिंग ओफीसर इसके लावा वेरियस एक्जाम्स जैसे SSC का भी जो एक्जाम होगा जून में उसकी भी त्यारी कराएज़ाएगी केजमू, लखनव, SGPGI, डांक्टर रामनो लोहिया सभी एक्जाम के त्यारी, इंग्लिस और हिंदी, दोनों लेंग्विज में कराएज़ाएगी वीडियो यहाँ पे डेली आ रहे हैं चैनल पर, जाकि आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लिजिए और डेली आप लोग त्यारी करिए, 100% गरांटी है आपके एक्जाम में कोस्चन हमारी यूटूब चैनल पर डालेगे वीडियो से पूछा जाएगा बिल्कुल प्रॉमिस है, हमारी यूटूब चैनल पर जो भी वीडियो अपलोड होगा उससे ही कोस्चन पोचा जाएगा, तो आप लोग अच्चे से डेली 2-3 घंटे हमारे चैनल के माध्यम से त्यारी करिए 100% आपको सेलेक्शन मिलेगा, धन्यवाद